hello friends, ये है Epson L four one six zero. इसमें आपको एक एरर आता होगा, थोड़ा सा प्रिंटर वार्मिंग होता है और उसके बाद में इमीडिएटली आपको एरर आता है फोर टाइम ज़ीरो फोर्टी थ्री, ये ऐसा। तो बेसिकली ये इस प्रॉब्लम की वजह से, जैसे प्रिंटर काफ़ी दिनों से चल रहा है, सडनली ये प्रॉब्लम आ जाती है, चलते चलते अचानक में ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है। तो उसके लिए क्या करना है, एकदम सिंपल है। फर्स्ट आप प्रिंटर को ऑफ कर दीजिए और प्रिंटर के लेफ़्ट में एक डिस्क सेंसर होता है, उसको आपको क्लीन करना है। उसको पीएफ सेंसर भी हम लोग कहते हैं अपनी लैंग्वेज में। अगर आप इस सेंसर को सैनिटाइज़र से क्लीन करेंगे और उसके बाद में कॉटन कपड़े से सुखा लीजिए और उसके बाद में जब ये पूरा ड्राई हो जाए उसके बाद में वापस एज इट इज़ जैसे जैसे लगा हुआ था वैसे वैसे आपको लगा देना है। यहाँ पे ये इसका पैनल है लेफ़्ट का, दो स्क्रू रहता है, एक ऊपर एक नीचे, और यहाँ पे एक छोटा सा एक सेंसर है, आप देख सकते हैं छोटा सा जो डिस्क है उसके अंदर से, सेंसर के अंदर से आगे गया हुआ है। ओके, इसी सेंसर की प्रॉब्लम होती है। तो कपड़े को आप इतना फोल्ड करें कि वो सेंसर के बीच से भीगा हुआ कपड़ा, अगर सैनिटाइज़र है तो सैनिटाइज़र में भिगो के ऐसे दो तीन बार इसको क्लीन कर लीजिए। उसके बाद में आपकी ये वाली प्रॉब्लम तुरंत सॉल्व हो जाएगी। इन केस अगर नहीं होता है, सैनिटाइज़र से भी क्लीन करने के बाद में भी नहीं होता है, तो आपको वो सेंसर बदलना पड़ेगा। उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। इससे आपका प्रिंटर इनिशियलाइज नहीं होता है, रेडी नहीं होता है, ना ही कुछ प्रिंटिंग होती है और दोनों लाइट ब्लिंक होने लगता है, फोर टाइम जीरो और फोर्टी थ्री एरर आता है। तो ये बहुत छोटा सा video था, उम्मीद है आपको बहुत हेल्पफुल होगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।